बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Angel vlogs by Iram और मैं हूं इरम। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि वेदर इस तरह का है, ठंड इस तरह की इस बार पड़ रही है कि बच्चों को जो है खांसी, नज़ला, ज़ुकाम बहुत ज़्यादा हो रहा है और स्पेशली जो है खांसी इतनी ज़्यादा वायरल है बच्चों में कि उसकी वजह से जो है वो बच्चों का चेस्ट इन्फेक्शन जो है बढ़ रहा है। तो bachon ki khansi को दूर करने के लिए आपके साथ मैं ये दो से तीन रेमेडीज़ शेयर कर रही हूँ आज। लाजमी इसको ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं। मैं अपनी बेटी के लिए भी ये रेमेडीज़ जो है वो कुछ दिन से यूज़ कर रही हूँ और मुझे बहुत वाज़ेह फ़र्क जो है वो नज़र आया है। तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ भी शेयर कर दिया जाए, क्योंकि ये आजकल जो है वो हर बच्चे का ही मसला है खांसी का, और माएँ जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं इस चीज़ को लेके। तो चलें जी, चलते हैं अपनी फ़र्स्ट रेमेडी की तरफ। हाँ जी, तो फ़र्स्ट रेमेडी ये है कि आपने जो है वो ये छोटे बच्चों के लिए है, छः माह से आठ माह से जो छोटे बच्चे हैं ये उनके लिए है, ठीक है। बड़े बच्चों के लिए जो है वो आप क्वांटिटी को बढ़ा देंगे। ना एक चम्मच आपने लेना है छोटा शहद, ठीक है, मैंने इसमें एक चम्मच ही डाला है। और उसके बाद आपने तकरीबन आधा या एक इंच का आपने अदरक का टुकड़ा लेना है, उसको आपने पीसना है। पीसेंगे तो उसमें से अदरक का जूस निकल आएगा। अब आपने एक चम्मच शहद लेके उसके अंदर जो है वो दो से तीन कतरे अदरक के जूस के डालने हैं और उसको अच्छी तरह से मिक्स करके इस तरह से बना के रख लेना है। और छोटे बच्चे को जब भी खांसी आए तब आपने थोड़ा सा फिंगर पे लगा के और बच्चे को चटा देना है। चलते हैं हम बड़े बच्चों की तरफ। तो बड़े बच्चों के लिए आपने क्या करना है, इस क्वांटिटी को आप डबल कर लेंगे, क्योंकि बड़े बच्चों को हम शहद थोड़ा सा ज़्यादा दे सकते हैं। छोटा शहद जो है वो बड़े और छोटे बच्चों सबके लिए बहुत अच्छा होता है, ठीक है जी। तो सर्दियों में लाजमी बच्चों को शहद दिया करें, जो कि प्योर शहद होना चाहिए। एक की बजाय जो है वो ये जो टेबल स्पून होता है ये वाले आप दो चम्मच ले लीजिएगा, और दो चम्मच लेके उसमें जो है वो पाँच से छः कतरे जो है वो सात भी हो सकते हैं, ठीक है, वो अदरक के जूस के जो है वो डालिएगा और उसको मिक्स करके किसी बॉटल में या किसी इसी तरह की छोटी बाउल में ही, कटोरी में ही आप बना के रख लें। और जब भी बच्चों को खांसी हो तो आप उनको जो है वो आधा चम्मच आप दे सकते हैं। हाँ जी, तो चलते हैं अपने सेकंड रेमेडी की तरफ। सेकंड रेमेडी में हमें जो है वो चाहिए होगी सत मलट्ठी। एक तो मलट्ठी की वो जो लकड़ियाँ सी स्टिक्स सी होती हैं वो नहीं लेनी है आपने, वो बड़ों के लिए होती हैं, बच्चों के लिए ये होती है सत मलट्ठी। आपको पंसार की दुकान से ईजिली मिल जाएगी। आप उनसे बोलेगा हमें सत मलट्ठी चाहिए, मलट्ठी का सत्तू भी बोल सकते हैं। ये इस तरह से होगा, आप वीडियो में देख सकते हो, इस तरह की शक्ल का होगा। तो इसको आपने लेना है, ठीक है। आप इसको दस बीस रुपये का मंगवा लीजिए, इसको रख लीजिए। तो आपने इसको बनाना किस तरह है, अगर तो बच्चा जो है वो ब्रेस्ट फीड करता है तो माँ का दूध पीता है, तो आपने क्या करना है, उस दूध को जो है वो आपने इस तरह से एक छोटे चम्मच के अंदर निकाल लेना है दूध। और फिर उसके अंदर आपने फॉर एग्जांपल यहाँ पे दूध ले लिया चम्मच में, इसको इस पीस को उठाएंगे और उस दूध के अंदर एक और ये दो दो बार इस तरह लाइन खींचेंगे, उसके अंदर जितनी हल होनी होगी वो हो जाएगी। और फिर आपने क्या करना है, इसको रख के तो वो जो चम्मच होगा दूध का वो आपने बच्चे को पिला देना है। ये रेमेडी भी जो है वो आठ माह के बच्चों तक के लिए है, मतलब छोटे बच्चों के लिए है, ठीक है। बड़े बच्चों के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन छोटे बच्चों को जिस तरह ज़्यादा मेडिसिन नहीं दे सकते तो उनके लिए ये रेमेडी जो है वो बहुत अच्छी है और बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, ठीक है। और अगर बच्चा फीडर वाला दूध पीता है, फार्मूला मिल्क पीता है, तो आपने फीडर में पहले मिल्क को बना लेना है और फिर फीडर से इसी तरह एक चम्मच निकाल लेना है दूध का और उसके अंदर फिर से इस तरह से इस पीस को लेना है और एक बार इस तरह से लाइन खींचनी है और इस तरह से दूसरी बार लाइन खींचनी है, तो वो जितना सा उसके अंदर हल होना होगा वो हो जाएगा और उस दूध को आप बच्चे को पिला देंगे। अच्छा, अब इसकी डोज़ जो है वो कितनी होगी? आपने इसको बच्चे को जो है जब रात को सोने से पहले आप बच्चे को जब फीडर देंगे या फीड करवाएंगे तो तब आपने ये बच्चे को इस तरह से पिला के जो है सुला देना है, उसकी रात भी ठीक रहेगी और खांसी में जो है वो तो चार से पाँच दिन के अंदर जो है वो वाज़ेह फ़र्क आपको नज़र आएगा। तो चलते हैं अपनी लास्ट रेमेडी की तरफ। उसके लिए हमें चाहिए होगी नौशादर। नौशादर भी जो है वो आपको पंसार की दुकान से आसानी से मिल जाएगी। ये भी इस तरह से जो है वो बड़े पीसेस में भी होती है, छोटे पीसेस में भी होती है। तो आप जो है वो कोशिश कीजिएगा कि इस तरह जो है वो ज़रा बड़े पीसेस में लीजिए, ठीक है। अब आपने नौशादर को क्या करना है, ये आप बच्चे को जो है वो दिन में दे दीजिएगा। जिस तरह मैंने बताया सत मुलट्ठी का, वो आपने बच्चे को रात को सोने से पहले देनी है दूध के अंदर, और ये जो नौशादर है ये आप बच्चे को दिन में दे दीजिएगा। नौशादर के फ़ायदे क्या हैं? इससे जो है बच्चों की खांसी भी ठीक हो जाती है, बच्चों का चेस्ट इन्फेक्शन जो होता है वो भी ठीक हो जाता है। और कुछ बच्चों को जब वही खांसी होती है तो इस तरह फील होता है जैसे उनके गले में बलगम आ रही हो, लेकिन जो बहुत छोटा बच्चा होता है छः माह तक का, आठ माह तक का, उसको नहीं पता होता कि किस तरह से उसको म्यूकस को, बलगम को जो है वो निकालना है, तो ये उससे भी ठीक करता है। उसके अलावा जो है वो बच्चों को गैस ट्रबल भी नहीं होता। जिन बच्चों को कॉलिक प्रॉब्लम है तो आप उसके लिए भी ये बच्चों को दे सकते हैं। अब ये देख लीजिए कि आपने ये बच्चों को देना किस तरह से है नौशादर। ये भी आपने इसी तरह से जो है वो चम्मच लेना है, ठीक है। चम्मच के अंदर अगर तो आप ब्रेस्ट फीड देते हैं बच्चे को तो वो जो है थोड़ा सा चम्मच के अंदर दूध निकाल लें और उसके बाद इसी तरह से आप इसका जो है वो एक पीस लें और उसके अंदर आपने ढाई लाइनें जो है वो खींचनी है। फॉर एग्जांपल इस चम्मच के अंदर दूध है, ठीक है, आपने क्या करना है, इस तरह से पीस लेना है, इस तरह से एक लाइन, दो लाइन और फिर आधी लाइन, ढाई लाइनें उसके अंदर आपने खींचनी है। ये कोई टोटका होता है बड़ों का, तो इस तरह से आपने करना है। जितनी ये फिर जो है वो उन लाइनों में जो है वो दूध में जितनी भी हल होनी होगी वो हो जाएगी, ठीक है। उस दूध को फिर आपने बच्चे को जो है वो थोड़ा थोड़ा करके पिला देना है। वो अगर बच्चा जो है वो फीडर वाला दूध पीता है, फार्मूला मिल्क पीता है, तो आप फीडर से इसी तरह एक चम्मच दूध का निकाल लें और उसके अंदर फिर इसकी जो है वो इस इस तरह से पीस, इसका बड़ा पीस लेके उसकी जो है वो ढाई लाइनें खींच लें। जितना उसने उसमें हल होना होगा दूध में वो हो जाएगा और फिर आप जो है वो उसको बच्चे को वो वाला दूध पिला दें, ठीक है जी। तो ये थी हमारी लास्ट रेमेडी। तो जी ये थी आज की रेमेडीज़, इनको लाजमी ट्राई कीजिएगा, मुझे कमेंट सेक्शन में फीडबैक दीजिएगा। इसे पर्सनल एक्सपीरियंस है कि मैं अपनी बेटी को देती रही हूँ, उसको पहले चेस्ट इन्फेक्शन था लेकिन ठीक हो गया था मेडिसिन के साथ, लेकिन उसके बाद जो है वो जैसा कि उसकी पहली सर्दी है तो दोबारा से उसको खांसी हो गई थी और मैंने ये रेमेडीज़ जो है वो तीनों ट्राई की हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह उसकी खांसी जो है वो बहुत हद तक ठीक हो गई है। आप यकीन नहीं करेंगे, तीन से चार दिन के यूज़ से जो है वो उसकी खांसी बहुत ज़्यादा कम हो गई है। अब किसी किसी टाइम खांसी आती है तो मैं उसको जो है ये वाला जो है शहद बना के रखा हुआ है अदरक के जूस वाला, ये उसको थोड़ा सा चटा देती हूँ और उसकी खांसी वो भी वहाँ पे रुक जाती है। तो इंशाल्लाह वो भी आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगी। चार से पाँच दिन आपने या एक हफ़्ता लाजमी इन चीज़ों को यूज़ करना है। तो ये थी आज की वीडियो। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आप लोगों को मेरी तमाम वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। और इसके अलावा मुझे Instagram और Facebook पर भी फॉलो कीजिएगा, लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और बड़ों की खांसी के लिए भी अगर आपको कोई रेमेडी इस तरह से चाहिए तो वो भी मेरे चैनल पे मौजूद है। उसका लिंक जो है वो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, तो वहाँ से जाकर देख सकते हैं। दुआ में याद रखिएगा, अपना भी ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।